तो देखो अभी तक जो हमने निकाली ना एक्सरसाइज, उसमें simultaneous equation थी दो एक साथ, लेकिन वो अलग अलग लिखी रहती थी। थी तो equation दो, लेकिन लिखी रहती थी अलग अलग और उन्हें सोल्व करके हमें एक्स वाई की वैल्यू निकालनी होती थी, वो भी simultaneous है। और इसमें इसमें बिल्कुल एक साथ ही है, simultaneous का जैसे मीनिंग है ना एक साथ, तो इसमें एक साथ ही है तीनों। और इसमें भी हमें एक्स वाई जेड में दी हुई तो तीनों इनकी वैल्यू निकालनी है, सोल्व करके एक equation इनकी वैल्यू अलग अलग निकालनी होती है।
ऐसे लिखेंगे D X D Y D Z
हाँ नहीं, अब देखो इसमें कैसे सोल्व करते हैं, इसका तरीका क्या है, क्योंकि इसने अलग अलग तो दी नहीं है, तो इसमें किन्हीं दो को एक साथ लो, या तो पहली दो ले लो, दूसरी दो ले लो, पहली तीसरी एक साथ ले लो, कोई सी दो को एक साथ लेके तब हम सोल्व करेंगे, क्योंकि इसने तीनों एक साथ दी हुई है, हम ऐसे सोल्व नहीं कर सकते। तो दो equation इसे नहीं दिए तो हम अपने आप बनाएंगे, ठीक है। तो हम पहले दोनों को ले लेते हैं, डी एक्स ओवर एक्स और equal to d y over y, ये हो गया। और फिर देखो, फिर इसको इंटीग्रेट करेंगे, इसके बाद इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो अब हमारा क्वेश्चन केवल इतना रह गया ये, ठीक है। और इस तरह के क्वेश्चन तुमने सोल्व करे हैं, ठीक है ना।
log equal
तो इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड्स
सी भी कांस्टेंट भी लगाओगे
हैं,
कांस्टेंट भी लगाओगे सी
हाँ, तो डी एक्स से क्या हो जाएगा, log x और इक्वल टू log y और प्लस एक कांस्टेंट log सी वन कह दो, ठीक है। और इसको इधर ले आओ तो ये क्या हो गया, अब x ओवर वाई हो जाएगा, ये log भाई x माइनस log y लिख लेंगे, हैं, x अपॉन वाई हो जाएगा ये, और equal to log c one, और इसको अब हम लिख देंगे x over y equal to c one, ये आ गया एक सॉल्यूशन, तो ये आ गया। फिर हम दूसरी इन दोनों को ले लेंगे, कोई सी भी दो ले सकते हैं, ठीक है ना। इस एक्सरसाइज में जरूरी नहीं है, देखो ये भी होगा कि हमारे आंसर नहीं मैच करेंगे कहीं कहीं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि हमने ये दो लिए हों, इसने ये दो लेके सोल्व करे हों, या हमने पहला तीसरा लिया हो, इसने ये दोनों लिए हों, तो कहीं कहीं मैच नहीं भी करेंगे। अच्छा, फिर अब हम इन दोनों को ले लेंगे, तो दोनों को लेंगे तो क्या होंगे फिर ये डी वाई और y goes to d z over z, ठीक है। और अब इसका इंटीग्रेशन लिखेंगे तो इसी तरह से हो जाएगा सेम, तो क्या होगा ये log y ओवर जेड और equal to log c two कह देंगे, यहाँ दूसरा कांस्टेंट लेंगे हम अलग, तो y over z equal to c two. तो इस तरीके से इसके दो आंसर आए हैं, ठीक है। और इन दोनों को हम अब लिख लेंगे, भाई इसको लिख दो y equal to c two z और इसको लिख देंगे x equal to C one y. इन दोनों आंसर को एक साथ लिखेंगे तो ये इसका कंबाइंड सॉल्यूशन हो जाता है। इस तरीके से हमें ये क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं, ठीक है।
मतलब एक लेके सोल्व करने बस
हाँ, दो सॉल्यूशन निकालने होंगे। अब देखो ये जो आगे क्वेश्चन है, तुमने इससे पहले वाले क्वेश्चन तो कोई से दो लेके कर दिया, ठीक है, लेकिन यहाँ अगर हम इसे सोल्व करने लगे तो नहीं हो पाने के हैं, ये कोई से दो लेके नहीं हो पाने के सोल्व।
बी सी
तो इनमें एक तरीका और भी है कि हम जो है ना अपने पास से कोई नंबर लेके मल्टीप्लाई करके, चाहे किसी वेरिएबल की मल्टीप्लाई करके इनको जोड़ दें घटा दें, इस तरह से भी अगर ये सोल्व हो जाए तो भी हम कोशिश करते हैं करने की। देखो कैसे मैं बताना चाह रहा हूँ कि इसमें जैसे हमने इसके साथ में,
वैसे ना उल्टे करने अलग अलग नहीं करने उल्टे कर लेंगे।
हैं नहीं कर लो, लेकिन अलग-अलग कैसे कर सकते हो इसे देखो अगर हो सकता है तो।
अलग अलग फिर एक कांस्टेंट मानना पड़ेगा जैसे वाई के करेंगे।
तो हम इसमें क्या करेंगे, कांस्टेंट नहीं मान सकते ना ऐसे तो। तो हम क्या करेंगे इसमें, इनमें हम एल एम एन की, देखो इस ये तो तीन है ही, इसके साथ साथ अपने पास से एक फोर्थ रेसो और बनाया, रेसो ही तो है ये, तो एक रेसो और बनाया हमने अपने पास से कि पहले वाले में एल से मल्टीप्लाई की एल डी एक्स, दूसरे वाले में एम से मल्टीप्लाई की और तीसरे वाले में एन से मल्टीप्लाई की और इनको ऐड कर लिया। ऐड कर लें या सब्ट्रैक्ट कर लें, माइनस कर लें, वो हम जो चाहे कर सकते हैं इनकी मल्टीप्लाई करके, ठीक है, क्योंकि वो रेसो है, जो ऊपर मल्टीप्लाई करेगी वही नीचे भी करेंगे हम, ठीक है।
पता कैसे चलेगा हमने इसको
अब देखो पता कैसे चलेगा वो देख रहे हैं अब हम। तो एल की इसमें मल्टीप्लाई करी तो एल की क्या होगी, L M Z minus L N Y, दूसरे वाले में एम की कर रहे हैं हम, plus M N X minus M L Z, तीसरे वाले में एन की कर रहे हैं plus N L Y minus N M Z, ठीक है। अब देखो ये आ रहे हैं कुछ इक्वल आ रहा है, कोई एक आध टर्म आई सेम, तो जैसे एल एन वाई और plus L N Y cancel, M N X
M M
plus L M Z और माइनस ये हो गया, है ना, ये एक्स है यहाँ पे, अच्छा, और प्लस एम एन एक्स और minus N M X equal आ गया, सेम हो गए और कट गए, तो इक्वल टू ये क्या आ गया, L D X plus M d y plus N d z upon zero बचेगा ये, ठीक है। और जब ये जीरो बचाया तो अगर देखो ये इक्वल थे, इनके इक्वल ये और इनके इक्वल ये है, अगर इसको इनके इक्वल लें, जीरो की इधर मल्टीप्लाई करें तो ये निकल के आएगा ये अब L d x plus M d y plus N d z equal to zero, zero की इधर मल्टीप्लाई कर दी इधर इनके साथ, तो ये इक्वल टू जीरो आया निकल के। और अब इसको इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, जब दोनों तरफ का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या जाएगा ये L x plus M y plus N z equal to एक कांस्टेंट हो गया, इसे कह दिया हमने सी वन। इस तरीके से इसका एक सॉल्यूशन निकल आया, दो सॉल्यूशन हमें जरूर निकालने होंगे, ठीक है ना। तो इस
देखो भैया इसकी जो गुना करी ऊपर हमने कैसे इक्वल करो कैसे कैसे मान ली इक्वल तो किसी के
देख ये रेशो तीनों इक्वल हैं,
हाँ ये तो आपस में इक्वल है। गुना करके भी तो कुछ इक्वल होना चाहिए था ना परसेंट
हाँ देखो इसमें पहले वाले में एम और रूल नहीं है, इसका कोई रूल नहीं बताया जा सकता, वो तो फिर सारे इस क्वेश्चन में लग जाएगा। तो रूल तो कोई एक स्पेसिफिक रूल अलग क्वेश्चन के लिए अलग ही होगा, लेकिन वो मैं जनरल वैसे करके बता रहा हूँ कि किसी भी नंबर की हम सोचेंगे मल्टीप्लाई करके, नंबर हो या वेरिएबल हो, मल्टीप्लाई करके अपने पास से उसे जोड़ भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, ये हमारी मर्जी है, ठीक है ना। कहीं कहीं जरूरत पड़ेगी तो इसे माइनस भी कर लेंगे। वैसे हमने ये यहाँ सोचा कि एम और एन है, इसमें हमने एल की मल्टीप्लाई की, इसमें एल नहीं था, इसमें एन और एन, इसमें एम नहीं है तो इसमें एम से मल्टीप्लाई कर ली, इसमें एल और एम है तो इसमें एन से मल्टीप्लाई कर ली, और इस तरह से जोड़ के देखा तो ये जीरो आ रहा था। और इस जीरो आने को जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई इधर करेंगे, कोशिश करनी है पूरी पूरी कोशिश करनी है कि जीरो बन जाए।
तो क्या हमें हर में ज़ीरो करना चाहिए।
तो जब जीरो की इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करी तो ये L d x plus M d y plus N d z equal to zero हो गया।
ज़ीरो किसमें सारी equation में करी या एक में करी?
तो कोई सी भी एक में कर लो,
और फिर अपॉन वाले की भी तो होगी जिसमें
ठीक है ना, अपॉन वाले की तो करी, अपॉन वाले की कोई सी एक में मल्टीप्लाई कर लो, बाकी को छोड़ेंगे।
इसके जो अपॉन में है उसमें भी तो होगी फिर इसकी।
हाँ तो इसमें करी ना, पूरे में कर दी उठा के, हाँ हाँ पूरे में ही कर दी उठा के, इसे पूरे को एक, एक नंबर मान लिया, एक रेशो, जैसे वन बाई टू है, पूरे में कर दी, तो ये L d x plus M d y plus N, और अगर उसको लेंगे भी ना हम, चलो मान लिया इसके साथ करी, ठीक है, ये जीरो हो गया, L y minus M x, ठीक है, L y minus M x बचेगा यहाँ पे, लेकिन उस L y minus M x का क्या करोगे,
जैसे इसमें कर दी तो डी जेड में तो ज़ीरो ही हो जाएगी। हाँ इसके साथ इसमें करेंगे तो।
L Y minus M X, यही तो कह रहे हो, ये आना चाह ला रहे हो, हैं? यहाँ से कुछ निकल नहीं सकता ना सॉल्यूशन। सॉल्यूशन किसका निकलेगा? जिसमें differential होगा, उसी का तो इंटीग्रेशन करके निकालेंगे।
एक ही गुना
यहाँ से क्या निकलेगा? L Y minus M X इधर भाई इक्वल टू ज़ीरो हो गया, क्योंकि दो दो फैक्टर हैं, एक ये एक ये, दोनों की ज़ीरो है मल्टीप्लाई, तो इसका मतलब या तो ये ज़ीरो है या ये ज़ीरो है। इसके ज़ीरो से तो सॉल्यूशन निकल गया, इससे क्या निकलेगा? L Y equal to M X, और ये निकल गया इससे।
सॉल्यूशन थोड़ा इनकी वैल्यू थोड़ा निकालनी हम तो इंटीग्रेशन कर रहे हैं ना इसमें।
हाँ, इसमें इंटीग्रेशन कर रहे हैं, इसमें वैल्यू नहीं निकाल सकते ना, ये
तो पहले तो गुना ही होती है।
नहीं गुना नहीं करेंगे,
वो भले ही गुना
दो की प्रोडक्ट, फिर तो कुछ भी नहीं होने का अगर ऐसा इल्ज हो गए तो, ठीक है ना, फिर इसे कुछ नहीं कर पाने के तुम। तो ये यहीं रोकेंगे हम, अगर किसी में differential है तो ही हम उसका सॉल्यूशन निकालते हैं, अगर differential नहीं है, इसमें डी एक्स या डी वाई होते तो हम करते इसे सॉल्व, वो नहीं है तो इसकी इससे कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकलता है, ये आ रहा ना,
अभी ऐसे क्वेश्चन आएँगे जिसमें पालते हैं कुछ।
नहीं आने का ऐसा कोई भी, क्योंकि किसी के भी डिवाइड में वो नहीं आने का ऐसा, किसी के भी डिवाइड में डी एक्स डी वाई नहीं होंगे, सिर्फ ऊपर ही होंगे, तो ऐसी कहीं भी इस कंडीशन नहीं बनेगी, कोई सिचुएशन ऐसी नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरीके से ये, अभी इसका एक और भी सॉल्यूशन निकालना है, इसे उतारो जरा। अभी देखो जैसे हमने एल एम एन से मल्टीप्लाई की थी, ऐसे हम एक्स वाई जेड से भी मल्टीप्लाई कर लेंगे एक बार। ये रेशो तो एक्स डी एक्स, क्योंकि पहले वाले में एक्स नहीं है, प्लस वाई डी वाई और प्लस जेड डी जेड, इनसे मल्टीप्लाई करके ऐड करके देखो क्या आएगा। जैसे पहले वाले में करेंगे तो ये आ जाएगा M X Z minus N X Y, plus इसमें वाई से की है तो plus N X Y minus L Y Z, और इसमें करेंगे एक्स है, नहीं जेड से करिए इसमें जेड से, तो L Y Z minus M X Z, ठीक है।
ये भी
और देखो अब इसमें क्या हो रहा है, ये प्लस एम एक्स जेड और minus M X Z plus L Y Z minus M Y Z N X Y minus N X Y, cancel हो गए। तो इस तरह से ये भी हमारा क्या निकल के आएगा, एक्स डी एक्स। अब क्योंकि ये जीरो आ रहा है इसके डिवाइड में, तो जीरो की इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो सारे जीरो हो जाएंगे ये तो, तो X D X plus Y D Y और plus Z D Z equal to zero आ गया। अब इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे, तो जब इंटीग्रेशन करेंगे तो लिख लेंगे यहाँ पे इंटीग्रेटिंग, तो ये क्या आएगा one by two x square plus one by two y square plus one by two z square equal to one by two, मान लो चाहे तो इसे सी टू स्क्वायर इस तरह से मान लो, वन बाई टू से पूरे में मल्टीप्लाई वो डिवाइड कर दो, तो ये आ गया एक सॉल्यूशन आ गया इसका x square plus y square plus z square equal to C two square. और एक सॉल्यूशन वो था हमारा L x plus M y plus N z equal to C one. बस दोनों सॉल्यूशन एक साथ लिखने होते हैं, यही इसका पूरे का।
पहले वाला सी एफ ये था।
दूसरा मान इसमें पहले सी एफ़ मान
हैं? नहीं नहीं, वो नहीं है ना ये।
ऐसा
सी एफ़ पी आई नहीं होते इसमें, ये simultaneous है। इस तरह की जो equation है उसमें सी एफ़ पी आई की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है? तो ये इसका सॉल्यूशन निकला है, ऐसे करके निकालना है। देखो, अगर इसमें पहले दो ले लेते हैं हम पार्ट्स, पहले दोनों, तो जेड से जेड कैंसिल हो जाएगा, चाहे इसे लिख भी लें, टेकिंग फ़र्स्ट टू पार्ट्स, तो जेड से जेड कैंसिल, अब ये डी एक्स और equal to minus d y हो जाएगा ये, इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे तो ये एक्स और इसका वाई, वाई को उधर ले आओ, x plus y equal to c one, ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद अब इनमें से कौन सा लें, अब ये समस्या आ जाती है,
फालतू आ गई इसमें क्या एक तो फालतू आ गई ये
हैं? हाँ, तो अब अब इसको आगे कैसे सॉल्व करें, ये समस्या आती है। एक सॉल्यूशन तो निकल गया, दूसरा सॉल्यूशन निकालने के लिए इसको इसको तो ले लिया हमने, अब तो इन्हें ले नहीं, ले नहीं सकते। अब इसको इसको लें तो इसमें एक्स एक्स्ट्रा आ रहा है, इसको इसको लें तो वाई एक्स्ट्रा आ रहा है, तो फिर कैसे सॉल्व करें। तो इसका एक तरीका और भी बता रखा है इन्होंने, कोई से भी दो ले लो, डी एक्स ओवर जेड और equal to d z over, देखना आप क्या करेंगे, अब z square plus x plus y को सी वन, यहाँ से आंसर आ रहा है इसका, तो इसको सी वन लिख लेंगे, ठीक है। और अब देखो इसमें भी जेड है और ये भी जेड, तो इस जेड को तो यहाँ पहुँचा दो, इस डी एक्स को इधर रहने दो, क्या समस्या है, कुछ भी नहीं है। तो d x equal to z d z over z square plus c one square आ गया, ठीक है। और इसका differential ऊपर आ रहा है, कमी क्या है, टू की, तो वन बाई टू और टू कर लो, ठीक है, और इसका इंटीग्रेशन कर दो, डी एक्स करो इसका इंटीग्रेशन, डी एक्स का एक्स आ गया वन बाई टू, और क्या आ गया ये log of z square plus c one square, ठीक है।
दूसरा बना देंगे
और एक कांस्टेंट, जब इंटीग्रेशन करेंगे तो एक कांस्टेंट भी लिखेंगे हम, प्लस सी टू,
कांस्टेंट तो आई रहा पहले इसमें
हाँ अब वही तो बता रहा हूँ, ये कांस्टेंट नहीं है क्योंकि ये सी वन है, सी वन की वैल्यू तो एक्स प्लस वाई है, जब हम उसे रख देंगे तो फिर ये कांस्टेंट कहाँ रह जाएगा। तो अब क्या करेंगे, टू की इधर मल्टीप्लाई कर दो, हो जाएगा two x equal to log of z square plus x plus y whole square और प्लस टू से मल्टीप्लाई कर रखी है ना हमने, प्लस टू सी टू को भी सी टू ही लिख दो और इसे इधर लिख दो, और तो एक सॉल्यूशन तो ये रहा और दूसरा सॉल्यूशन ये रहा। इस तरह से इसका आंसर आता है। तो ये इस तरीके से भी हम सोल्व कर सकते हैं, ठीक है ना, ये भी एक तरीका है। अगर ऐसा आ जाता है तो उसका यूज़ कर सकते हैं हम। देखो ये क्वेश्चन है, ये आया हुआ है मेरठ में भी और कई बार अवध में भी आ रहा है। तो, तो इसको कैसे हम करेंगे, इसमें देखो अगर हम इसको लेते हैं इनके साथ कंपेयर करके लें कोई से के साथ में, तो इसमें वाई जेड आ रहे हैं, एक्स डी एक्स आ रहा है और ये बड़ा हो जाएगा। ये थोड़ा इधर से आसानी से हो सकता है अगर हम इसमें भी वाई जेड है, इसमें भी वाई जेड है और ये भी डी वाई डी जेड है। इसको इधर ले आओ और इसको इधर ले आओ, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो इसमें लिख लेंगे हम कि टेकिंग लास्ट टू मेंबर्स, ठीक है, इसमें से दो मेंबर जो हैं हम लेंगे ये, तो इसको लिखेंगे। अब इसकी इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो y d y minus z d y, फिर इसकी इसमें करेंगे equal to y d z और प्लस जेड डी जेड। इस तरह से हमने इनकी मल्टीप्लाई कर ली। और जो जैसे वाई डी वाई है तो वेरिएबल इसके साथ ही है differential के, इनके इसके साथ ही रखेंगे, तो हम इसको लिख लेंगे। अब सारों को एक साथ ले आए, वाई डी वाई इसको भी इधर ले आए तो माइनस जेड डी जेड, फिर ये माइनस जेड डी वाई और ये भी इधर आ जाएगा minus y d z, z d y minus y d z equal to zero. अब यहाँ इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, समस्या कहाँ है, इसमें से माइनस साइन कॉमन ले लो और इसको हम डी ऑफ वाई जेड लिख सकते हैं, डी वाई जेड लिख सकते हैं इसको। कैसे लिखेंगे, first function differential of second तो वाई डी जेड ये आ रहा, और plus second function differential of first dash z d y ये आ रहा, ठीक है।
इसका
तो इस तरीके से हमने इसे लिख लिया और अब इंटीग्रेट कर लेंगे। इंटीग्रेटिंग the above equation, तो ये कितना हो जाएगा, one by two y square minus one by two z square और माइनस ये हट ही जाएंगे डी तो, तो वाई जेड और इक्वल टू एक कांस्टेंट ले लेंगे हम, फिर टू से पूरे में मल्टीप्लाई कर देंगे तो y square minus z square minus two y z equal to two c कह दो या फिर सी वन भी कह दो, कांस्टेंट है। तो ये इस तरह से हो गया है हमारा क्वेश्चन।
एक पार्ट हो गया, इसका एक सॉल्यूशन तो निकल आया। अब दूसरा सॉल्यूशन निकालना है तो फिर देखो इसका दूसरा सॉल्यूशन निकालना है। देखो इसमें जो है अब ये ऐसे तुम करोगे, इसमें x तो अपने आप ही दिया हुआ है ऑटोमेटिकली, तो इसका मतलब इसमें y से और इसमें z से मल्टीप्लाई करके और ऐड कर लो, ठीक है ना। तो अगर हम ये हम taking one y z as multipliers, इसमें ये मल्टीप्लाई कर लेंगे एंड एडिंग द equations, ठीक है। इनको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा x d x plus y d y plus z d z. और देखो ये है ना, ये ध्यान रखना, इसके बराबर इधर आता है ये रेशो, ये है ना, ये अलग से वैसे नहीं लिखा हमने। और इसके डिवाइड में इसमें तो किससे मल्टीप्लाई करनी है ही नहीं, तो z square minus two y z minus y square, इसमें वाई से मल्टीप्लाई करनी है तो plus y square plus z square, और इसमें जेड से मल्टीप्लाई करनी है तो प्लस वाई जेड और माइनस जेड स्क्वायर, ये आ गया इक्वल टू।
पहले एक बार दिखाना पड़ेगा सारा एक
हाँ, और अब ये क्या आ गया हमारा, देखो वाई जेड एक तो ये रहा
पढ़ जाओगे फिर तो सारे।
और एक वाई जेड ये भी तो होगा हमारा, दो लिख दिया ना हमने, प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ भी तो एक एक छोड़ दिया दिखा है, Y square plus Y Z, एक यहाँ भी आएगा ना वाई जेड।
हाँ। छोड़ दे।
अब ये वाई जेड और ये Y Z, two Y Z, ये से cancel, minus y square cancel और माइनस जेड, अच्छा यहाँ था ये वाई जेड, ठीक है, ये हमने लिखा नहीं, यहाँ ये वाई जेड था। अच्छा, और ये जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर कैंसिल, तो इस तरीके से ये इसके डिवाइड में जीरो आ जाएगा और जीरो के इधर मल्टीप्लाई करेंगे और तो ये आ जाएगा हमारा x d x plus y d y और plus z d z equal to zero. और इसको अब इंटीग्रेट कर लेंगे तो यहाँ से ये निकल के आ जाएगा हमारा x square plus y square plus z square और इक्वल टू एक कांस्टेंट ले लेंगे हम सी टू स्क्वायर। इस तरह से इसका सॉल्यूशन निकल कर आता है। दोनों सॉल्यूशन को एक साथ लिखेंगे तो इसका equation आता है सॉल्यूशन। तो देखो इसे क्वेश्चन को जो है हम ये बना के रखेंगे और ये ऐसा ध्यान भी रखना है, नहीं तो नहीं कर पाने के।
इसी तरीके इसी तरीके से हो सके बस।
हाँ, केवल यही तरीका है, नहीं तो कुछ भी तरीका लगा लेना, सवाल ही नहीं होने का, कोई तरीका नहीं है उसके अलावा। तो हम क्या करेंगे इसमें ये d x plus d y ऐसे ये रेशो हम एक बार तो ऐड करके रख लेंगे, d x plus d y इन्हें ऊपर ऐड कर रहे हैं तो हमने पढ़ा है, जैसे three by four equal to ये है। तो अगर इन्हें जोड़ के लिख लें तो हमने पढ़ा भी है ना, तो ये एट्टीन हो गया और नीचे ट्वेंटी फोर हो गया। रेसो अब भी वही है, देख लो थ्री अपॉइंट फोर का ही। तो इस तरह से रेसो चेंज नहीं होता। अगर हम ऊपर ऊपर वाले को जोड़ लें, नीचे नीचे वाले को जोड़ लें, या इन्हें माइनस भी कर लें तो भी रेसो चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो हम इस चीज़ का इसमें यूज़ करेंगे। तो d x plus d y equal to क्या लिखेंगे, cos of x plus y और plus sine of x plus y, और माइनस भी कर कर लिख लेंगे एक बार, d x minus d y over cos x plus y और minus sine x plus y, ठीक है, और equal to d z over z. इस तरीके से हम इसे लिख लेंगे। अब पहले इन दोनों मेंबर को लेंगे, taking first two parts, taking first two parts, इन दो पार्ट्स को लेंगे और इन दोनों को लेंगे और एक काम और करेंगे। देखो इस, इसको उठा के यहाँ लाएँगे, क्रॉस मल्टीप्लाई दोनों को ले रहे हैं तो सोल्व करेंगे ना। तो ये ध्यान से देखना एक बार, हम देखो क्या करने जा रहे हैं। Cos x plus y minus sine x plus y, divide में क्या था, cos x plus y plus sine x plus y, ठीक है, और ये d x plus d y और equal to d x minus d y. देखो हमने कितनी चालाकी से काम लिया, इसको नहीं लेके गए हम, इसको वहीं रखा, सिर्फ इसको इधर ट्रांसफर करा। हम्म। और अब अगर हम ध्यान से और ध्यान से देखें तो एक चीज हमें दिखाई दे रही है कि इसका differential ऊपर आ रहा है, आ रहा है।
वाई का वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे।
देखो कोस एक्स का माइनस साइन एक्स ये रहा, साइन एक्स का कोस एक्स ये रहा, और एक्स प्लस वाई का करेंगे तो d x plus d y, x का डी एक्स और वाई का डी वाई। यानी कि अगर हम इसको टी लेते हैं, अगर हम इसको टी लें तो देखो मैं कोस एक्स प्लस वाई का तुम्हें करके दिखा रहा हूँ, क्या लिखेंगे बताओ, minus sine x plus y और फिर इसका करेंगे एक्स का डी एक्स और वाई का डी वाई, यही तो होगा इसका differential, यही तो होगा। तो ये d x plus d y इसके साथ भी आएगा और इसके साथ भी आएगा, तो ये बाहर कॉमन लेकर लिख रखा है हमने, ठीक है ना। ये कहाँ से आया, ये, ये विशेष ध्यान रखने वाली बात है और ऐसे ही रखना है। हम यहाँ चालाकी पूरी दिखा रहे हैं, देख लो कि हम जो है ना इस, इसको वैसे तो हमें इसकी इसमें मल्टीप्लाई, इसकी इसमें मल्टीप्लाई करनी चाहिए अगर हम फर्स्ट टू पार्ट ले रहे हैं, लेकिन नहीं, हमने इसकी मल्टीप्लाई इधर, इधर करी ही नहीं, हम इसको लेकर नहीं गए इधर।
क्यों? क्योंकि यहाँ हमारा ये differential बन रहा है पूरा टोटल, और ये d x plus d y, ये मैंने तुम्हें बताया कि कैसे आया। तो अब इसको टी मान रहे हैं तो ये डी टी इसके साथ आ रहा है ऊपर, इसका पूरा differential आ रहा है, और वन अपॉन टी का क्या हो जाता है इंटीग्रेशन बताओ, लॉग। ये इसका मतलब अगर इसका इंटीग्रेट करेंगे इसको तो log of cos x plus y plus sine, ये तुम्हें क्वेश्चन है ना कई बार प्रैक्टिस करने हैं जरूर। तो ये तो ये आ गया, इसका इंटीग्रेशन तो यहाँ तक ही आ गया, इधर क्या आ गया डी एक्स का एक्स आ गया और वाई का डी वाई का वाई आ गया, और प्लस एक कांस्टेंट भी लिख लो, क्या लिखोगे log C one,
लोग जब लिखा है सारी लोग
log c। हाँ तो ये लॉग में आ रहे हैं ना, तो लॉग भी आ गया उधर भी, हाँ एक्स वाई नहीं है ना, कोई बात नहीं।
एक्स वाई तो नहीं
अब <clears throat> log यहाँ से हटाओगे तो क्या करोगे, ये ई की पावर में जाएंगे सारी चीज़, ठीक है। तो ऐसा भी कर सकते हैं हम लॉग को इधर लिख लें, वो जो हमने कांस्टेंट लिखा है ना उसे इधर लिख सकते हैं।
गुना में आ जाएंगे फिर ये।
हाँ तो कोस एक्स प्लस वाई और plus sine
और जो नीचे
x plus y equal to e to the power x minus y, ऐसे लिखेंगे ना हम, और इन और प्लस और into e to the power c log c, plus में है ना ये,
प्लस में ऐसे कैसे
तो प्लस में तो e to the power log c लिख लो।
जब भी सी आ गया तो कट कर देंगे सब।
हाँ तो कोई बात नहीं, सोल्व कर लेंगे इसे। और अब बस ये सॉल्यूशन तो हो ही चुका है, ज़्यादा से ज़्यादा और सोल्व करना चाहते हो तो इसको इधर ले आओ ई वाले को।
हाँ ये दो बार कट जाएगा।
तो अब हम लिख देंगे इसको cos of x plus y plus sine of x plus y multiply हो जाएगी, जब इसको इधर लेकर आएंगे e to the power y minus x हो जाएगा ये, और ये कांस्टेंट सी हो जाएगा, सी कह दो सी वन कह दो, है ना, इक्वल टू सी वन। तो ये इसका फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन तो है ये, एक सॉल्यूशन तो ये निकल गया, अब एक और निकालना है, ठीक है। अच्छा, ये फर्स्ट टू मेंबर्स लेके तो हमने वो सॉल्यूशन एक निकाल दिया। अब इसमें फर्स्ट एंड थर्ड पार्ट लेंगे, फर्स्ट एंड थर्ड, ये और ये वाला पार्ट लेके इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो अगर इसको और इसको ले रहे हैं तो यहाँ पे देखो एक हमारा फॉर्मूला बन सकता है d x plus d y ये तरीका है इसका कि साइन का जो कोफिशिएंट है वन है और कोस का जो कोफिशिएंट है वो भी वन है, हैं? तो इन दोनों का स्क्वायर करके, स्क्वायर करेंगे तो वन का स्क्वायर वन और वन का स्क्वायर वन, ठीक है? तो वन और प्लस वन कितने हो गए? टू, टू का लो फिर अंडर रूट, तो स्क्वायर रूट हो गया स्क्वायर रूट टू, और स्क्वायर रूट टू से हम इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, इस वाले को मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे स्क्वायर रूट टू से, तो देखो ये क्या बनेगा, one over root two cos x plus y plus one over root two sine x plus y. तो जैसे हमने यहाँ पे इसको डिवाइड किया है ना, रूट टू से इसे डिवाइड कर रखा है, तो मल्टीप्लाई भी कर देंगे इस तरीके से। ये कहाँ से आया रूट टू तो पता चल गया तुम्हें, तो हमने एक फर्स्ट पार्ट तो ये ले लिया और थर्ड पार्ट में हमने इसको लिख लिया डी जेड ओवर जेड।
कर रही नहीं मैं तो इसको रूट टू से डिवाइड
है क्यों करिए? हाँ वही तो बता रहा हूँ अभी क्यों करिए, पता चलेगा इस लाइन में हमने ऐसा क्यों करा। अब देखो ये है ना वन ओवर रूट टू किसकी वैल्यू होती है साइन में, किसकी?
साइन पैंतालीस
हाँ साइन फोर्टी फाइव की होगी ये। तो इसको अगर हम ये लिख लें, इसे वन अपॉइंट रूट टू है ना, इसे तो ऊपर ले जाओ, कैसे ऊपर कैसे ले जाएंगे, ऐसे लिख लो इसको one over root two d x plus d y, और ये हो गया हमारा sine pi by four cos x plus y और plus cos pi by four और साइन एक्स प्लस वाई और equal to d z over z. अब ये हमारा फॉर्मूला बन गया है, sine A cos B plus cos A sine B बन गया ना। तो इसे क्या लिख लेंगे अब हम, और ये जो वन अपॉन रूट टू है हम इसको इधर भी तो ले जा सकते हैं, ऊपर जाएगा है ना। और ये अब हमारा फॉर्मूला बन गया है, देखो d x plus d y over sine of क्या pi by four plus x plus y और equal to under root two d z over z. और देखो अब इसमें जो है ना इसका differential ऊपर आ रहा है, इसका, इसका pi by four plus x plus y का,
एक ही मांगी वो
ठीक है। तो या इसको अगर हम ऊपर ले जाएं, अब इसमें हमारे, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको मिटा दूँ है, ये भी देख लो यहाँ। तो देखो हमने इसको साइन <clears throat> को लिख लिया था, ये हो गया हमारा कोसेक, ठीक है। और इसे अगर इसे कोसेक एक्स कहें तो कोसेक एक्स के साथ में डी एक्स ये आया हुआ है। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे हम दोनों साइड का, ठीक है, इस तरीके से हम इंटीग्रेशन लेंगे इसका। तो ये हमारा हो जाएगा अंडर रूट टू और डी जेड और डी जेड, जेड का तो लॉग जेड हो गया ये तो ठीक है। और इसका इंटीग्रेशन कोसेक एक्स का क्या है, लॉग नहीं, log tan x by two, ये है इसका लॉग टेन एक्स, एक्स का मतलब है ये नंबर है ना, तो टेन एक्स बाई टू लिखेंगे इसे, तो ये हो जाता है पाई बाई एट प्लस, या तो वन बाई टू बाहर लिख लो, ठीक है, ये हो गया one by two pi by four plus x plus y, ठीक है।
लो टेन टेन
तो इस तरीके से हमने इसका लिख दिया और प्लस एक कांस्टेंट ले लेंगे हम साथ में, एक कांस्टेंट भी ले लेंगे, तो कांस्टेंट को इधर लिख लो चाहे इधर लिख लो, लॉग सी टू, ठीक है ना, ये इंटीग्रेशन आ गया। अब इसको सोल्व कर लेंगे बस, तो ये सोल्व होके हो जाएगा हमारा, देखो अंडर रूट टू तो जेड की पावर में चला जाएगा ये, ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा z to the power under root two, और ये कितना हो गया C two tan pi by eight और plus x by two plus y by two, इस तरह से लिख लेंगे इसे।
मैं कोड में लिख रहा था इसको।
और अगर और बी से देखो हमें ये कांस्टेंट को अलग लेना होता है, है ना, तो इसको हम इधर लेके जाएंगे, तो अब क्या लिखेंगे, देखो उसे लिख देता हूँ मैं, z to the power under root two cot tan जब इधर जाएगा डिवाइड में उसके, तो cot pi by eight plus x by two plus y by two equal to C two, ये आ गया इसका आंसर। तो एक सॉल्यूशन ये है और एक वो हमने निकाला था, दोनों को कंबाइंड लिख देंगे, तो इस तरह से इसका सॉल्यूशन हमारा निकल आता है। और ये इसी तरीके से ही होना है, ये ध्यान रखना है इस चीज़ का। तो देखो इसमें ये दिखाई दे रहा है देखने पे कि पहले जो दोनों है ना, ये तो आसानी से सोल्व कर सकते हैं, है ना।
बताइए।
तो टेकिंग फर्स्ट टू पार्ट्स, और इसे जो है हम फर्स्ट टू पार्ट्स, तो जब दोनों पार्ट्स को लेंगे तो क्या हो जाएगा ये log x और इसका इंटीग्रेशन log y, और एक हम कांस्टेंट ले लेंगे log c one, और इसे हम इधर लाके x equal to या इधर लिख लो सी वन वाई, ये इसका एक सॉल्यूशन आ जाएगा x equal to c one y, या अगर चाहें तो इसे x upon y equal to c one ऐसे लिख लो।
ठीक है, एक सॉल्यूशन तो ये आ गया। अब इससे आगे और एक सॉल्यूशन निकालना है जो वैसे तो आसानी से निकल नहीं रहा कहीं से भी। किन्हीं भी दो पार्ट्स को अगर ले लेते हैं हम, मान लिया इसको ले लिया तो नहीं निकलेगा, क्योंकि इसमें जो है ना, इस वाले पार्ट में एक्स वाई जेड तीनों आ चुके हैं, तो इसको सोल्व करना मुश्किल है। तो फिर हम अब देखो क्या तरीका इसके लगाते हैं, इसमें एक्स वाई जेड की मल्टीप्लाई करके एक बार जोड़ेंगे, तो डी एक्स ओवर एक्स, इसे पूरा दोबारा से एक बार लिख रहे हैं हम भाई, ये तो हमारा है ही first part, d x over x equal to d y over y equal to d z over z minus a under root x square plus y square plus z square, ठीक है। और हम अभी बात कर रहे हैं जैसे एक्स की, इसमें इसमें वाई से इसमें जेड से मल्टीप्लाई करके इनको ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये x d x plus y d y plus z d z over कितना, जैसे इसमें एक्स से मल्टीप्लाई करें तो ये जाएगा x square plus y square, यहाँ इसमें इसमें जेड से मल्टीप्लाई करी plus z square minus a और under root x square plus y square plus z square, ठीक है। इस तरीके से हमने इनकी मल्टीप्लाई करके उन्हें ऐड करके लिख लिया। अब इसके बाद देखो ये जो नंबर है, ये इतना जो फंक्शन है हमारा x square plus y square plus z square, इस थोड़ा सा आसान करते हैं। देखो यहाँ दो बार ये लिखा हुआ है, तो
टी मान के चले एक तरीके से ऊपर वाला आ जाएगा टू को अपन ले जाएँगे।
हाँ हाँ इसको जो है हम u मान लेंगे, ठीक है ना, इसका differential ऊपर आ जाएगा, आ रहा है इसमें, तो put x square plus y square plus z square equal to t square मान लो या you square मान लो, एक ही बात है वो तो, ठीक है। तो इसका differential क्या आ जाएगा अब भाई, x d x plus y d y और प्लस जेड डी जेड और equal to u d u,
दोनों टू बताओ।
है ना। हाँ टू सब में आएंगे, टू इधर भी आएगा, तो टू कैंसिल कर दिए हमने, ठीक है। तो इस तरह से ये इनका differential आ जाएगा। तो अब देखो इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, d y over y equal to d z over z minus a u, है ना, ये you square था ना, तो अंडर रूट में यू आ गया, और इक्वल टू देखो ये इसका differential आ रहा है x square plus y square plus z, इस, ये इसका, इसका differential ये यू डी यू है ना, इसको यू डी यू लिख दिया हमने, ओवर you square है ना ये, और माइनस ए यू, ये आया समझ में कैसे लिखा, ठीक है। और इसमें देखो यू नीचे से कॉमन आ रहा है, तो जब u common आया तो इसे हम लिख देंगे d u over u minus a, ये तो आ गया, u common आया कैंसिल हो गया। और इसे एक इसमें और बनाया हमने रेशो, इन दोनों को जोड़ के
इसी स्टेप को तो लिखा है
d u plus d z, d u plus d z, एक रेशो और बनाया d u plus d z. तो जब d u plus d z हम लिखेंगे तो ये क्या बनेगा अब देखो, ये u plus z और माइनस ए और माइनस ए इसमें से कॉमन, और अंदर क्या आ जाएगा वन प्लस यू, ठीक है, u plus Z और minus a one plus u. इस तरह से हमने ये एक रेशो और इसमें नया बनाया। अब हम इनमें दोनों में फर्स्ट और लास्ट मेंबर को ले लेंगे, तो फर्स्ट और लास्ट ये वाला और ये वाला, क्योंकि इसमें भी अब देखो इसे कैसे कैसे हम सोल्व करेंगे। देखो इसका इंटीग्रेशन तो क्या हो जाएगा log y, हम्म, इसका इंटीग्रेशन अच्छा u plus Z और वन माइनस ए, तो ये u minus ए जेड है, ठीक है ना, ये z यहाँ से छूटा था, तो ये u plus z into one minus a आ जाएगा ये। अब, अब जो है ना ये सोल्व हो जाएगा u plus Z और ब्रैकेट में वन माइनस ए। अब देखो ये इसको फर्स्ट और ये मेंबर ले लेते हैं हम लास्ट वाला इसका, तो फर्स्ट और लास्ट मेंबर लेंगे तो इसका इंटीग्रेशन ये log y हो जाएगा और जो वन माइनस ए कॉन्स्टेंट है ये यहाँ आ जाएगा one minus a log y equal to d u plus d z. अब इसका differential ऊपर आ रहा है तो ये log of u plus z लिख लेंगे और प्लस एक कांस्टेंट लिखेंगे प्लस log सी टू, और फिर इसमें ये हटा लेंगे log तो ये पावर में चला जाएगा y to the power one minus a equal to u plus z और सी टू। अब u की इसमें जो हमने u माना था उसको हम वापस रख लेंगे, तो ये हमारा जाएगा y to the power one minus a equal to C two और u plus z कितना हो जाएगा under root of x square plus y square plus z square और प्लस जेड। इस तरह से हमने ये दूसरा उसका सॉल्यूशन निकाल दिया है। तो दो सॉल्यूशन निकल के आए हैं ये।